दूध में सेब का रस शामिल करके पीने से चेहरे पर निखार आता है। दालचीनी की चाय बनाकर पीने से पेट की रसूली ख़त्म हो जाती है। दही में चीनी डालकर खाने से पेट के दर्द में आराम मिलता है। कच्ची गाजर चबाकर खाने से चेहरे की झुर्रियाँ ख़त्म हो जाती हैं। चॉकलेट खाने से गले की खारिश ख़त्म हो जाती है। बच्चा बिस्तर पर पेशाब कर देता हो तो बच्चे को जामुन का शरबत पिलाया करो, बच्चा बिस्तर पर पेशाब करना छोड़ देगा। अगर जिस्म में सूजन का मसला हो तो लौकी का सालन बनाकर खाएं। खाना खाने के बाद पानी पीने से बदन में मोटापा आता है। शाम के वक्त प्याज खाने से बवासीर हो जाती है। शाम के वक्त चावलों का इस्तेमाल ज़्यादा करने से पेट बढ़ जाता है। सुबह के वक्त दही खाने से मैदा ठीक रहता है। चमेली का तेल सर में लगाने से सर की जुएं मर जाती हैं। मैदे की कमज़ोरी का मसला हो तो सागुदाना बनाकर खा लिया करो। सोने से पहले शहद चाट लेने से इंसान को नींद अच्छी आती है। अगर मैदे में गैस का मसला हो तो ग्रीन टी का कप बनाकर पी लिया करो। अगर भूख ना लगती हो तो आम का अचार खाने से भूख जल्दी लगेगी। पका हुआ अमरूद खाने से मसाने की कमज़ोरी दूर होती है। केले के छिलके माथे पर मसलने से सर दर्द में आराम मिलता है। निहार मुंह नीम गर्म पानी पीने से पेट की तमाम बीमारियां ख़त्म हो जाती हैं। लहसुन पर नमक लगाकर खाने से पेट दर्द में आराम मिलता है। पानी उबालकर पीने से बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। सेब के छिलके चबाने से बार बार पेशाब आने का मसला ख़त्म हो जाता है। मछली का सालन बनाकर खाने से दिल की बीमारी दूर होती है। ज़्यादा टेंशन लेने से बुढ़ापा जल्दी आता है। हेज़ के दर्द में अनारदाना खाने से दर्द में आराम मिलता है। जिस घर में मियाँ बीवी लड़ते रहते हैं वहाँ हमेशा रिज़्क की तंगी रहती है। नाफ में तेल डालने से ताकत मिलती है। पिस्ता खाने से बंदा फिट रहता है। बकरी का दूध पीने से नज़र तेज़ होती है। ऊँटनी की चर्बी खाने से ताकत बढ़ती है। भिंडी खाने से औरत को फ़ायदा होता है। सर में शदीद दर्द उठे तो फ़ौरन थोड़ा सा सफ़ेद जीरा मुंह में डाल लो, दर्द फ़ौरन ख़त्म हो जाएगा। अगर काम की ज़्यादती की वजह से थकन बहुत ज़्यादा है और जिस्म टूट रहा हो तो सरसों के तेल से सात मिनट तक दोनों पाँव का खूब मसाज करें, इंशाअल्लाह आराम आ जाएगा। कच्चे अनार का तेल बालों में लगाने से बाल मजबूत होते हैं। अगर बाल काले करना चाहते हैं तो सरसों के तेल में बकरी का दूध मिलाकर बालों पर लगाएं। ज़्यादा ठंडे पानी से नहाने से बाल गिरने लग जाते हैं। चेहरे के गैर ज़रूरी बालों पर माचिस की तीली का मसाला लगाने से बाल ख़त्म हो जाते हैं। माहवारी के दौरान रात को तंग कपड़े पहनकर नहीं सोना चाहिए, इससे दर्द में मज़ीद इजाफा होता है। छोटे बच्चों को मक्खियाँ बहुत ज़्यादा तंग कर रही हों तो उसे नीले कपड़े पहना दो, मक्खियाँ करीब भी नहीं आएंगी।
अगर सांस लेने में तकलीफ होती हो तो हरी मिर्च खा लें, आराम आ जाएगा। अगर दिल की बीमारी का मसला हो तो मछली का सालन बनाकर खाया करो। माल्टे के रस में अदरक मिलाकर नाफ में डालने से पेट की चर्बी खत्म हो जाती है। नमक का मसाज करने से बदन की बीमारियां दूर होती हैं। अगर लीमू पानी पीते वक्त लीमू के बीज मुंह में आ जाएं तो उसे चबाकर खा लो, इससे बदन की बीमारियां दूर हो जाती हैं। जो बच्चे या बच्चियां तंग लिबास पहनती हैं वो जल्दी बालिग हो जाते हैं। एलोवेरा के पानी को नीम गर्म करके उसमें हल्दी डालकर मुंह धोने से चेहरे की तमाम झुर्रियां खत्म हो जाती हैं। धनिया की चटनी बनाकर खा लो, कभी भी आपको पेट का दर्द का मसला नहीं होगा। अगर नींद बहुत ज़्यादा आती हो तो अदरक को पानी में मिलाकर पी लिया करो। दिन में आठ गिलास पानी पीने से इंसान जिस्मानी तौर पर फिट रहता है, गुर्दे और मसाने भी तंदुरुस्त रहते हैं। फजर की नमाज पढ़ने से कभी रिज़्क में तंगी नहीं आती। ज़्यादा खाने वाला हमेशा बीमारियों की जद में रहता है। नीम के पत्ते पानी में उबालकर टांगें धोने से माहवारी के दर्द में कमी आती है। रोज़ाना चुकंदर का इस्तेमाल करने से पुरानी से पुरानी खांसी भी ख़त्म हो जाती है। नाश्ते में केले का इस्तेमाल मोटापे को कम करता है। उबले हुए दूध के साथ दो इलायचियाँ खा लो, पेट कभी बाहर नहीं आएगा। गर्म खाना खाने से मैदा कमज़ोर हो जाता है। अपनी खुराक हिलाल रखो, दुआ कबूल होगी। अगर सालन के अंदर मिर्चें ज़्यादा तेज़ हो जाएं तो सालन के अंदर आधा कप दूध शामिल कर लें, मिर्चें कम हो जाएंगी।